बड़े भैया चिराग पासवान को तेजस्वी यादव का न्योता आता है और चिराग पासवान वहां पर इफ्तार पार्टी में शामिल होने के लिए दौड़कर चले जाते हैं और कहा जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी इस इफ्तार पार्टी से खुश नहीं थी। भारतीय जनता पार्टी लगातार इस पर सवाल कर रही थी। अब भी भाजपा कह रही है कि दंगों में हिंदुओं की गिरफ्तारी हो रही है, हिंदुओं को फंसाया जा रहा है और यहां पर मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री इफ्तार पार्टी कर रहे हैं। लेकिन बड़े भैया चिराग पासवान के पास जब छोटे भाई तेजस्वी का न्योता पहुंचता है तो चिराग पासवान वहां पर दौड़े दौड़े चले जाते हैं और कहा जा रहा है कि चिराग पासवान भारतीय जनता पार्टी को चिढ़ा रहे हैं। वे चिढ़ा रहे हैं कि देखो तुम जो नहीं चाहते हो हम वो करेंगे। और चिराग पासवान क्यों चिढ़ा रहे हैं? तो सबको पता है कि चिराग पासवान और भाजपा के बीच सब कुछ ठीक ठाक नहीं चल रहा है। शायद लोकसभा के चुनाव के लिहाज से चिराग चाहते हैं कि सीटों के बारे में कुछ बातचीत हो जाए, भाजपा अभी नहीं कर रही है। और आगे हम इसी पर बातचीत करेंगे कि भाजपा को चिढ़ाने के लिए छोटे भाई का न्योता पाकर बड़े भैया चिराग दौड़े दौड़े क्यों चले गए। बाकी हमारा नाम मोहित कुमार सिंह है और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। सबसे पहले अगर चिराग पासवान की बातचीत की जाए तो चिराग पासवान वही काम कर रहे हैं पिछले कुछ दिनों से जो भारतीय जनता पार्टी को पचेगा नहीं या भारतीय जनता पार्टी जैसा नहीं चाहती है। अब जब इफ्तार पार्टी का आयोजन होता है, एक ऐसा बड़ा इफ्तार पार्टी जिसमें राज्य के मुख्यमंत्री से लेकर तमाम बड़े मंत्री विधायक सब लोग पहुंचते हैं, तब वहां पर क्या होता है कि वहां पर भारतीय जनता पार्टी कहती है कि इफ्तार पार्टी करके पूरा का पूरा जो राज्य में आप कहिए कि असल मुद्दा है उससे ध्यान भटका रहे हैं ये लोग। भारतीय जनता पार्टी कहती है कि हिंदुओं को जानबूझकर फंसाया जा रहा है, हिंदुओं की गिरफ्तारी हो रही नालंदा में, सासाराम में, और मुसलमानों को छोड़ा जा रहा है, बेकसूर हिंदुओं को पकड़कर जेल हो रहा है और जो मुसलमान जो लोग दोषी हैं उनको सरकार छोड़ रही है। अब भाजपा यह सब कुछ कहकर अपने तरफ से कहना चाहती है कि इफ्तार पार्टी जो हो रहा है वो गलत है। इफ्तार पार्टी पर एक प्रकार से भाजपा तंज कसती है, लेकिन होता क्या है तो चिराग पासवान को बुलावा जाता है, चिराग पासवान को बुलावा जाता है तो चिराग पासवान तेजस्वी यादव के इफ्तार पार्टी में दौड़े दौड़े चले जाते हैं। वहां पर जाते हैं तो तेजस्वी यादव की बेटी को लेकर के भतीजी के मिलने के बाद हम कभी मिले नहीं थे, यह भी कहते हैं, कहते हैं भतीजी का बधाई देने आ गए हैं। इसके बाद वे वहां पर हंसी मजाक सब कुछ करते हैं, नीतीश कुमार का जाकर पैर भी छूते हैं और भारतीय जनता पार्टी इस चीज को आप यह कह सकते हैं कि इस चीज को स्वीकार नहीं करेगी या भारतीय जनता पार्टी इस चीज को इतनी आसानी से पचा नहीं सकती है।
अब चिराग पासवान की राजनीति को समझिए। चिराग पासवान इस समय ऐसी जगह पर है जहां वो ना भाजपा के पाले में पूरी तरह है, ना वो महागठबंधन के साथ है। अब चिराग पासवान की सोच क्या है? तो शायद चिराग पासवान चाहते हैं कि भाजपा 2024 के लोकसभा के चुनाव को लेकर सब कुछ कंफर्म कर दे। चिराग पासवान की ऐसी सोच है, जैसा कहा जा रहा है कि हमको भारतीय जनता पार्टी ज्यादा से ज्यादा सीट पर चुनाव लड़ने का मौका दे, लेकिन भारतीय जनता पार्टी जानती है कि अगर चिराग से भी बातचीत शुरू हुई तो काम गड़बड़ हो सकता है। मतलब कि भाजपा चिराग पासवान को ज्यादा सीट देने के मूड में नहीं होगी, लेकिन अंतिम वक्त पर जब सीटों का पूरा का पूरा जो आप कहिए कि कौन सीट किसको मिलेगा, कितने सीट पर कौन चुनाव लड़ेगा, इस बात को तय किया जाएगा, तो चिराग के पास भी भाजपा के पास जाने का ऑप्शन छोड़कर कोई दूसरा विकल्प नहीं बचेगा। और चिराग पासवान भी इस बात को समझते हैं कि भाजपा उनको फंसा रही है। फिलहाल चिराग पासवान का इफ्तार पार्टी में जाना, उस इफ्तार पार्टी में जिस इफ्तार पार्टी को भाजपा पहले ही नकार चुकी है, पहले ही कह चुकी है कि यह सब कुछ बेकार का है, यह सब कुछ बेकार में किया जा रहा है, उस इफ्तार पार्टी में चिराग पासवान जाते हैं जाते हैं तो तेजस्वी के भी तेजस्वी से भी मुलाकात होती है, वहां पर नीतीश कुमार का पैर छूकर आशीर्वाद लेते हैं और यह सब कुछ भारतीय जनता पार्टी के नेता देख रहे हैं और कहा जा रहा है कि चिराग ने दिखाने के लिए यह सब कुछ किया भी है। फिलहाल एक तरफ भाजपा इफ्तार पार्टी से नाराज है, दूसरी तरफ चिराग पासवान इफ्तार पार्टी में जाते हैं। इस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है, कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। चिराग के बारे में आप क्या सोचते हैं कि चिराग भाजपा के साथ रहेंगे तब ज्यादा ठीक रहेगा या फिर तेजस्वी के साथ जाने में फायदा है? आपकी प्रतिक्रिया है, कमेंट बॉक्स में लिखकर बता दीजिएगा। तमाम जानकारी के लिए आप जनता के साथ जुड़े रहिएगा। वीडियो वहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।